Hello friends, welcome back to my channel Divya Help Kitchen. आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही ईजी तरीके से आप अपने हाथ पैरों को ग्लोइंग कैसे बना सकते हो और बहुत ही ईजी तरीके से जितना भी गंदगी होगी, जितनी भी मैल होगा, उसको कैसे आप बिल्कुल रिमूव कर सकते हो वो बताऊंगी। तो प्लीज़ एक बार आप ये ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगने वाली है। तो ये मैं कोई आपको फेशियल पैक वैक नहीं बनाना बता रही हूँ, आपको मैं ऐसी कुछ चीज़ें बताऊँगी जिससे आप बहुत ही ईजी तरीके से, बहुत ही इंस्टेंट तरीके से जितना भी कालापन होगा, ज़िद्दीपन होगा, आप निकाल पाओगे अपने स्किन से। और इसमें मैं आज आपको यूज़ करके भी बहुत ही ईजी तरीके से बताऊंगी किस तरीके से आप अपने स्किन को ग्लोइंग रख सकते हो। कुछ मैं आपको टिप्स भी बताऊंगी ताकि आप बहुत ही ईजी तरीके से अपनी स्किन को ग्लोइंग रख सको। तो आप चाहो हाथ पैरों को भी और चाहो तो अपने चेहरे को भी ये यूज़ कर सकते हो। आप फुल बॉडी वाइट पॉलिशिंग भी इस रेमेडी को यूज़ कर सकते हो। तो इस तरीके से देख सकते हो। सबसे पहले आपको ना कोई भी ऐसी चीज़ नहीं करनी है। नॉर्मली आप अब सर्दियाँ चल रही है, आपको पता है सर्दियों में स्किन बहुत ही ज़्यादा ड्राई हो जाती है, चाहे वो हाथ पैरों की हो चाहे वो चेहरे की हो। तो आपको ना कुछ भी आप लगाओ ना तो वो थोड़ी सी सॉफ्ट चीज़ ही लगाना, मतलब ऐसे आप कोई मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हो skin care के लिए, या आप नॉर्मली नारियल का तेल यूज़ कर सकते हो। तो इस वीडियो में मैं आपको नारियल के तेल के फ़ायदे बताऊंगी, किस तरीके से नारियल के तेल के फ़ायदे से आप अपनी स्किन को ग्लोइंग कर सकते हो। और मैं आपको बता देती हूँ, अगर आप सर्दियों में नारियल का तेल यूज़ करते हो ना तो ये आपकी स्किन को बहुत ही अच्छी तरीके से ग्लोइंग भी रखता है और साथ साथ में आपकी स्किन पे ना ड्राइनेस नहीं आने देता है, साथ साथ में आपकी स्किन पे जितनी भी कालापन होता है ना, गंदगी होती है, वो नहीं जमने देता है। तो आप इस रेमेडी को ट्राई कर सकते हो। रात में भी आप इसको लगा सकते हो और सुबह भी लगा सकते हो। बहुत ही ईजी तरीके से, बहुत ही इंस्टेंट तरीके से आपकी बिल्कुल गंदगी निकलने वाली है हाथ पैरों की। और साथ साथ में मैं आपको बता देती हूँ कुछ और टिप्स भी। तो पहली टिप्स तो ये है कि आपको ना कोई भी मॉइस्चराइज़र यूज़ कर लेना है या नारियल का तेल यूज़ करना है। तो मैं आज आपको नारियल का तेल ही बताने जा रही हूँ, तो वो तो मैं आपको बाद में बता दूँगी वीडियो में, बट आपको कुछ और चीज़ों का भी ध्यान रखना है। जैसे आप अगर यूज़ करते हो ना तो आप अपने चेहरे को वॉश करने के लिए, धुलने के लिए वार्म वाटर यूज़ कीजिए या नॉर्मल वाटर यूज़ कीजिए। अगर आप ठंडे पानी से धुलते हो ना चेहरा तो वो बहुत ही ज़्यादा आपको नहीं धुलना चाहिए, मैं आपको इस चीज़ का बता देती हूँ। अगर आप गर्म पानी से धुलते हो ना तो पूरा मतलब जितनी भी गंदगी होती है वो भी निकल जाती है और साथ साथ में आपकी स्किन भी सॉफ्ट रहती है। अगर आप ठंडे पानी से वॉश करते हो ना, स्किन बहुत ही ज़्यादा टाइट, बहुत ही मतलब बहुत ही ज़्यादा मतलब वैसे तो आपको ठंड में तो धुलना नहीं चाहिए, बट नॉर्मल अगर आप गर्म पानी से धुलोगे तो जितनी भी गंदगी होती है ना वो निकल जाती है। और साथ साथ में अगर आप दूध से अपने चेहरे को वॉश करते हो ना, नॉर्मली आपको लुक वार्म वाटर ले लेना है जो आप हाथ लगा सको, और साथ साथ में आपको वॉश करना है अपने चेहरे को दूध से। तो दूध से अगर आप अपने चेहरे को वॉश करते हो ना तो जितनी भी गंदगी होती है ना वो निकल जाती है। तो दूध को आपको क्या करना है, सबसे पहले एक कटोरी में दूध ले लेना है, उसके बाद आपको ना चेहरे पे अच्छी तरीके से मसाज कर लेनी है दूध की, और फिर दो मिनट के लिए आपको रख देना है। फिर आप देखिए, अपने आप देखिएगा कि जो दूध है ना वो जितनी भी गंदगी होती है ना एब्जॉर्ब कर लेगा। अगर आप थोड़ी सी मसाज करोगे तो आपको दूध अपने आप ही निकलता स्टार्ट दिख जाएगा। तो आपको मसाज करने के दूध को निकाल लेना और फिर आपको पानी से वॉश कर लेना है, थोड़े से गर्म पानी से, जो आप इसको हाथ लगा सकते हो वैसे पानी से। और नॉर्मली आप इस तरीके से फेस वॉश भी ले सकते हो। तो मैंने नॉर्मली आप देख सकते हो फेयर लवली का फेस वॉश ले रखा है।
तो आप इस तरीके से फेस वॉश भी यूज़ कर सकते हो, बट मैं आपको बताऊंगी फेस वॉश से ज़्यादा अच्छा आप दूध ही यूज़ कीजिएगा। बट कुछ लोगों को सूट नहीं करता और कुछ को पसंद भी नहीं होता, इसीलिए मैंने नॉर्मली आपको फेस वॉश लगा के दिखाया आपको। तो फेस वॉश बहुत सारे टाइप्स के आते हैं, जैसे फेयर लवली का आ जाता है, एलोवेरा का आ जाता है। आप एलोवेरा का भी यूज़ कर सकते हो, मैंने फेयर लवली का लिया है। फेयर लवली तो आपको पता है कि फेस वॉश बहुत ही अच्छा होता है। तो इसको ना मैं आपको बता देती हूँ आपको किस तरीके से मसाज करनी है। तो इस तरीके से ये नॉर्मली कोई रेमेडी नहीं होने वाली है, टिप्स होने वाली है जो आप इसको यूज़ करके बहुत ही ईजी तरीके से अपने स्किन को ब्राइट वाइट रख सकते हो और आपको कोई मेहनत भी करने की ज़रूरत नहीं है। बस आपको, आप जब भी चेहरा वेहरा धुलते हो ना, चेहरा मुझे पता है सर्दियों में एक दो बार ही धुलते होंगे हम, ज़्यादा नहीं धुलते होंगे, वो मुझे पता है कि सर्दियों में अपन को ठंडा पानी बिल्कुल भी हाथ लगाने में अच्छा नहीं लगता है। बट अगर आप जब भी धुलते हो ना, तब भी आप किस तरीके से धुलो वो बता देती हूँ। तो आपको ना क्या करना है, दूध भी लो ना तो उसकी आपको सर्कुलर मोशन में मसाज कर लेनी है इसी तरीके से। तो मैं आपको हाथ में करके दिखा रही हूँ। और ये नारियल का तेल है ना, आपको हाथ पैरों को धुलने के बाद अच्छे तरीके से टॉवल से पोंछने के बाद फिर आपको लगाना है। ये नहीं कि आप वैसे ही लगा रहे हो, नहीं, पहले आपको स्किन को साफ़ करना है ताकि जितने भी गंदगी हो ना वो निकल सके। और इस तरीके से आपको ना मसाज करते रहनी है सर्कुलर मोशन में। तो इस तरीके से आप हाथ पैरों में तो इस तरीके से आप मसाज कर सकते हो, बट अगर आप चेहरे पे करो तो सर्कुलर मोशन में धीरे धीरे से करनी है आपको मसाज। और जब भी आप कुछ भी क्रीम लगाते हो या कुछ भी लगाते हो ना, तो आपको ना अपर साइड से मतलब मसाज करनी चाहिए, हमेशा डाउन डाउन टू अर्थ नहीं, आपको हमेशा के हमेशा जो अपर साइड से मसाज करोगे, सर्कुलर मोशन में भी मसाज करो तो अपर साइड से करो, जिससे आपकी स्किन भी लूज़ नहीं हो पाए। तो इस तरीके से आपको ना अच्छी तरीके से मसाज कर लेनी है। तो ये देख सकते हो अच्छी तरीके से मैंने हाथों में भी बिल्कुल फेस वॉश लगा लिया। फेस वॉश आपको चेहरे पे इस तरीके से लगाना है, मैंने आपको हाथों में लगा के दिखाया, बट नॉर्मली अगर हाथों पे ट्राई कर रहे हो ना तो बहुत ईजी तरीके से आपको साबुन से धुल लेना है हाथों को। तो मैंने इतने अच्छे तरीके से मसाज किया ना कि आप ये देख सकते हो बिल्कुल एब्जॉर्ब हो चुकी है, गंदगी दिख रही हो। तो इस तरीके से ना आपको क्या करना है, अच्छी तरीके से मैंने देख सकते हो हाथों को तो धुल लिया, तो अब इसको हाथों को वॉश कर लेंगे अच्छी तरीके से। और फिर आपको क्या करना है, नारियल का तेल लगा लेना है। तो हाथों को एक बार अच्छी तरीके से देख सकते हो मैंने हटा लिया, देख सकते हो आप बिल्कुल मैंने धुल लिया हाथों को। और उसके बाद मैं लगा रही हूँ नारियल का तेल। तो नारियल का तेल आपको सर्कुलर मोशन में लगाना है और इस तरीके से मतलब जो आपके चिन्स रहे ना, मतलब जहाँ से आपके ना चिन्स रहे ना, वहाँ से आपको अपर साइड में आपको मसाज करनी है। इसी तरीके से आपको डाउन साइड में नहीं, अपर साइड में करनी है, उससे स्किन लूज़ नहीं रहती और बहुत ईजी तरीके से आपकी स्किन ब्राइट रहेगी, वाइट रहेगी और बहुत ही ज़्यादा आप आपकी स्किन जितनी भी मतलब गंदगी होगी ना, डर्टीनेस होगी, वो बिल्कुल निकल जाएगी। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। और जब भी आप अपने चेहरे को धुलो तो ये टिप्स ज़रूर।